तो दोस्त, इस महीने का लेटेस्ट एपीएन आ चुका है जो कि एक स्पीड बोट एपीएन है। और मैं आपको बता दूं भाई, ये वाला एपीएन किसी भी सिम पर काम करेगा। आपके पास अगर कोई भी एक सिम कार्ड है तो इस एपीएन को आप ट्राई कर सकते हो। और भाई और एक चीज़ आप जान लो, इस महीने कुछ न्यू सीरीज आने वाला है एपीएन का, जो कि भाई कुछ टाइम बाद मैं आपको वीडियो बना के प्रोवाइड कर दूंगा। तो अभी से इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो ताकि वो सारा वीडियो अपलोड होते ही आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो हम लोग एक बार चेक करके देख लेते हैं जो डिफ़ॉल्ट एपीएन मेरे फ़ोन पर अभी लगा है उससे मुझे कितना स्पीड मिलता है। अब हम लोग एपीएन को क्रिएट करेंगे। क्रिएट करने के लिए सिंपली आप सेटिंग ऑप्शन पर जाओ, उसके बाद SIM card and mobile network, then आपके पास जो भी सिम है एपीएन हर एक सिम पर काम करता है। आपके पास जो भी सिम है उस सिम को आप ओपन करो। ओपन करते ही आपको एक्सेस पॉइंट नेम्स ऑप्शन पर जाना है। उसके बाद आपको इस प्लस आइकॉन पर टैप करना है तो आपके सामने वाला फॉर्म आ जाएगा और यहाँ पर ही आपको सब कुछ स्टेप बाय स्टेप फिल करना है। जो जो चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा तभी आपके फ़ोन में न्यू एपीएन क्रिएट हो पाएगा। तो इस नेम के अंदर आपको जो ऐड करना है वो है speed space boat space infinity, और यहाँ पे आपको डेफिनेटली एस बी और आई जो है कैपिटल लेटर में रखना है। उसके बाद A P N, A P N पर आपको फोर जी कॉस्ट 2.0 एक साथ और स्मॉल लेटर में लिखना है और कॉस्ट स्पेलिंग में आपको बताता हूँ सी ओ जेड, ओके। उसके बाद प्रॉक्सी नॉट सेट, उसके बाद पोर्ट आता है नॉट सेट, इसे भी आपको रखना है। देन आपको मिल जाएगा यूज़र नेम। यूज़र नेम पर आपको at the rate speed boat four G सब कुछ एक साथ और स्मॉल लेटर में लिख देना है। उसके बाद पासवर्ड नॉट सेट, देन आपको मिलेगा सर्वर। सर्वर पर आपको W W W dot Google dot com add करना है। उसके बाद M M S C not set, उसके बाद M M S proxy not set, M M S port not set, then मिल जाएगा M C C and M N C. ये आपका एरिया कोड, इसे आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद ऑथेंटिकेशन टाइप, इस पर आपको टैप करके ऑथेंटिकेशन टाइप को सेकंड नंबर पे मतलब कि पैप पे सेट करना है। उसके बाद APN type default not set या फिर जो भी लिखा हुआ है वही रहने दो। इसके बाद एपीएन प्रोटोकॉल आपको I P V four slash six पे सेट करना है। उसके बाद एपीएन रोमिंग प्रोटोकॉल, इसे भी आपको I P V four slash six पे सेट कर देना है। देन मिल जाएगा B R R. B R R देखो सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहता है और ये बेसिकली बाय डिफॉल्ट अनस्पेसिफाइड पे सेट रहता है। इसे आपको अनटिक करके L T H S U P A H S D P A and नीचे वन एक्स आर टी टी, इन सभी बी आर आर पे टिक करके ओके दबा देना है। बट अगर आपके फ़ोन में एक से ज़्यादा बी आर आर सपोर्टेड नहीं है तो उस केस में आपको सिर्फ एक ही बी आर आर सेलेक्ट करना होगा। इसमें एक ही बी आर आर को टिक करना होगा, वो है एल टी वाला सेकंड नंबर पे जो आ रहा है, ओके।
इसके बाद मिलता है एम टाइप, इसे भी आपको not set रखना है। इसके बाद मोर ऑप्शन पे जाइए, then आपको सेव कर देना है इस एपीएन को। और एपीएन सेव करती है आपको यहाँ पे दो दो एपीएन देखने को मिलेगा। एक तो पहले से आपके फ़ोन पर जो था वो आपको दिखेगा एंड सेकेंड नंबर पे आपको मिल जाएगा स्पीड बोट इन्फिनिटी। इस पे आपको एक बार टैप कर देना है तो भाई आपके फ़ोन में एपीएन सेट हो चुका है। अब मैं आपको स्पीड टेस्ट करा के दिखाता हूँ इस एपीएन से क्या कुछ बेनिफिट हमें मिलता है। और फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक मुझे इंस्टा पर फॉलो नहीं करा है तो अभी जाकर फॉलो कर लो एट TechnoMind Ujjwal. कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप डीएम कर सकते हो मुझे। एंड अगर आपके फ़ोन में बाई चांस ये वाला एपीएन काम नहीं करता है ना, आप सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, वहाँ पर आपको फिक्स एपीएन वाला वीडियो मिलेगा। उस वीडियो को देखकर आप बड़े आसानी से किसी भी एपीएन को फिक्स करके अपने फ़ोन में अच्छा खासा इंटरनेट स्पीड ला सकते हो। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो अब इस वीडियो पे एक लाइक कर दो, कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूले। इस वाले एपीएन को सेट करने के बाद आपको मैक्सिमम कितना अपलोडिंग एंड डाउनलोडिंग स्पीड मिला है। और अगर आपने अभी तक techno mind ujjwal चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो अभी जाकर सब्सक्राइब करो और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो अपलोड होते ही आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।